नमस्कार दोस्तों, हम सब जानते हैं कि मार्च 2020 में WHO ने COVID19 को ग्लोबल महामारी के नाम से घोषित किया था और उसके बाद हमारे साथ क्या बीता, हमारी जनजीवन कैसे रुक सी गई थी और उसके आगे का समा हम सब जानते हैं कि किस तरह से हमने वो फ़ेज़ वन और फ़ेज़ दो जो COVID19 के थे हमने किस तरह से वो बिताए और इसका प्रभाव हमारी शिक्षा पर भी पड़ा। इसने हमारी काफ़ी परीक्षा भी ली COVID19 ने और इस परीक्षा से शिक्षा को भी जूझना पड़ा। तो शिक्षा जगत में कुछ ऐसे बदलाव किए गए कि विद्यार्थियों की शिक्षा पर उसका ज़्यादा असर ना हो। आइए इसी विषय पर आज हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ उपस्थित है स्टूडियो में श्री Vikram Nayyar जी, जो कि पंजाब विश्वविद्यालय के Registrar हैं। उनसे जानते हैं कि उन्होंने किस तरह की रणनीति अपनाई इस COVID19 की महामारी से जूझने के लिए। विक्रम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे स्टूडियो में। तो जैसे कि हम कोरोना वायरस की आज बात कर रहे हैं और इसका प्रभाव शिक्षा जगत पर कैसा पड़ा, तो सबसे पहले जो अहम सवाल उठता है मन में वो यही है कि प्रशासनिक स्तर पर आपको किस तरह से चुनौतियों का सामना करना पड़ा। उसमें आपका स्टाफ भी आता है, स्टूडेंट्स भी आते हैं, आपके रेजिडेंट्स भी आते हैं जो पंजाब विश्वविद्यालय में रह रहे थे। तो हम जानना चाहेंगे आपने किस तरह के कदम उठाए उन सबको जूझने के लिए।
नमस्कार। आप सब जानते हैं कोरोना जो कि एक विश्वव्यापी महामारी है जिसने दुनिया के हर देश, हर वर्ग और हर तरह की गतिविधियों को प्रभावित किया और जो सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाली गतिविधियों में से एक थी शिक्षा प्रणाली।
जी। जी।
हमारी शिक्षा प्रणाली जिसमें हमने आज तक एक क्लासरूम टीचिंग के माहौल को देखा है, जिसमें हमने लैब वर्क में बच्चों को काम करते हुए देखा है, एकदम से कोरोना के आने के बाद वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई और हमारे आगे एक बहुत बड़ा सवाल पैदा हो गया कि शिक्षा प्रणाली को बच्चों का समय ख़राब ना हो, उनका भविष्य ख़राब ना हो, हम इसको आगे कैसे बढ़ाएं।
बिल्कुल। हम्म। जी। जी बिल्कुल।
इन चीज़ों के ऊपर जब कोरोना की पहली लहर आई तो बहुत सारी भ्रांतियां थी मन में, अनसर्टेनिटी थी, क्योंकि कोई ऑथेंटिकेटेड रिसर्च नहीं थी कि इसका संक्रमण कैसे होता है, फिजिकल कांटेक्ट से होता है, क्या सरफेस ट्रांसमिशन से भी हो जाता है।
हम्म। जी।
इवन कि एक कोई व्यक्ति एक कागज़ दूसरे व्यक्ति को कागज़ दे रहा है, उससे भी संक्रमण फैलने की ये भी भ्रांतियां थी। तो फियर बहुत बड़ा फियर फैक्टर था और अनसर्टेनिटी बहुत थी।
फियर फैक्टर था बहुत ज़्यादा। जी।
तो उस सब के बीच एकदम से भारत सरकार ने, जो कि एक सही निर्णय था, लॉकडाउन लगाया और धीरे-धीरे उस लॉकडाउन में एक समयबद्ध क्रमवार उसमें ढील देते गए।
जी। हम्म।
अब यहाँ पे चुनौती सबसे बड़ी ये थी कि इन सब गतिविधियों को बंद होने के साथ-साथ हमने शिक्षा को आगे कैसे प्रणाली को बढ़ाना है।
जी।
यहाँ पर मेरे ख्याल से जो भारत सरकार की 2015 में
हम्म।
जो डिजिटल इंडिया की एक परियोजना थी, या हम कहें ई गवर्नेंस की परियोजना थी, जो उसमें काम किए गए थे, वो बहुत ही हमें इस आगे बढ़ने में उसमें बहुत मदद और कारगर साबित हुई।
जी। जी। जी।
और इसमें सबसे बड़ा योगदान रहा हमारे टीचर्स का, जिन्होंने उस मेंटल ब्लॉक से बाहर आए कि शिक्षा को इस क्लासरूम टीचिंग के बाहर भी लेके जाया जा सकता है।
जी। जी, वो तो एक बहुत बड़ी चुनौती थी। बट जैसे हम इसकी भी बात करेंगे, हम शिक्षा कैसे की गई, ऑनलाइन कैसे हम आए।
और
सबसे पहले हम जो आपको एकदम जब लॉकडाउन अनाउंस हुआ और एकदम स्थिति ऐसी आ गई कि सब कुछ जनजीवन हमारा रुक सा गया, थम सा गया, उस दौरान आपने किस तरह से, जिसको कहते हैं ना कम्युनिकेशन भी बहुत ज़रूरी थी, किस तरह यस, सबको सबको जोड़ के सबको एक इंफॉर्मेशन पहुंचानी उन तक, वो वो चुनौतियां कैसे है?
एक कंटिन्यूटी कैसे, कंटिन्यूटी कैसे इसमें रेणुका जी ऐसे है, इस चुनौतियों को हम दो तीन पहलुओं में हमें समझना पड़ेगा।
जी।
सबसे फोरमोस्ट किसी संस्था के लिए, यूनिवर्सिटी के लिए होते हैं स्टूडेंट्स और उसके रिसर्च स्कॉलर्स।
बिल्कुल सही।
तो सबसे पहले हमने उनके लिए ऑनलाइन क्लासेस का प्रबंधन किया, जिसमें हमारे फैकल्टी मेंबर्स ने बहुत ही अच्छा योगदान दिया।
जी।
और हमने ऑनलाइन क्लासेस इवन इस एक्सटेंट तक गए क्योंकि बहुत सारे ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे थे जिनके पास शायद ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी, इंटरनेट कनेक्टिविटी बहुत अच्छी नहीं थी।
जी। जी, नेटवर्क का बहुत समस्या थी।
तो I have seen, I must put on record कि फैकल्टी मेंबर्स ने पेन्स लेते हुए वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड किए, उनको सोशल मीडिया के ज़रिए, चाहे वो व्हाट्सएप है, फेसबुक है, उसके ऊपर उन्होंने उनको अपलोड किया।
जी। जी। जी।
जिन बच्चों को वो ऑनलाइन इंटरनेट के ज़रिए ले आ सके, उनको इंटरनेट के ज़रिए उनको कंटिन्यू करवाया।
हम्म। तो मतलब हर संभव कोशिश करके बच्चों तक पहुंचा गया विद्या।
दूस सब दूसरा हमारा पहलू था रिसर्च स्कॉलर्स।
जी।
रिसर्च स्कॉलर्स में अगर कोई बच्चा एक अनुसंधान कर रहा है, रिसर्च कर रहा है, तो उसकी कंटिन्यूटी बहुत ज़रूरी है।
जी। बिल्कुल।
कोई रिसर्च आपके प्रोसेसेस में है, उसको आपने कंटिन्यू करना है। उस चीज़ को भी ध्यान रखते हुए जो बहुत ज़रूरी रिसर्च अनुसंधान चल रहे थे उसको भी कंटिन्यू रखा गया।
हम्म। जी।
लैब्स वर्क को सभी मानक को मानते हुए, कोविड के मानक को मानते हुए मिनिमम लेवल पे, ताकि वो जो कंटिन्यूटी है रिसर्च की वो बाधित ना हो, उसको कंटिन्यू किया गया।
हम्म हम्म। जी।
और इसमें भी PanjabUniversity ने under the leadership of the vice chancellor different different committees बनाई गई, जो रिसर्च जितने भी कार्य थे उसको देखने के लिए, ताकि उसमें जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो ना रुकें, उसके लिए अलग कमेटी थी।
ji. जी। जी। जी।
जो एकेडमिक्स की थी, पाठ्यक्रम को कोई चेंज करना है, कोई सिस्टम चेंज करना है, एग्जामिनेशन का सिस्टम चेंज करना है, उसके लिए अलग कमेटी बनाई गई।
जी।
प्रशासनिक तौर पर सबसे बड़ा हमें चैलेंज आया, पर क्योंकि ये लॉकडाउन लगा मार्च 2020 में, ईयर एंड फाइनेंशियल ईयर पे।
जी जी, मार्च। जी।
PanjabUniversity एक सरकारी यूनिवर्सिटी है और कोई भी सरकारी संस्था में पैसे की हमेशा थोड़ी सी दिक्कत रहती है।
जी। जी जी।
तो हमारे पास सबसे बड़ा चैलेंज था कि हम आगे सैलरीज, पेंशन उनको कैसे दें।
जी।
जब बिल्कुल लॉकडाउन था तो हमने एक कोर टीम तैयार की, क्योंकि हम ऑलरेडी हमारे सारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को ऑनलाइन मोड में ला चुके थे, हमारी सारी डिजिटाइजेशन प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी थी, तो उससे हमें बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ।
जी। तो उससे फ़ायदा हुआ। जी।
हमारी एक भी दिन कोई भी जो कोर एक्टिविटी है वो यूनिवर्सिटी की बंद नहीं हुई।
जी।
एक दिन भी किसी पेंशनर की, किसी सैलरी पर्सन की, किसी की पेमेंट एक दिन भी रुकी नहीं।
ये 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 काबिल जी। जी। तो ये तो बहुत ही तारीफ़दायक बात है जो आपने बताई कि कोई भी कार्य रुका नहीं उस हिसाब से जिस हिसाब से विपदा आई थी। तो ये सब आप लोगों की मेहनत और आप लोगों की कोऑर्डिनेशन के तहत हो सका। तो जैसे आपने अभी आप बात कर रहे थे लैब वर्क की, जैसे अगर हम बात करें तो जो जहन में बात आती है कि जैसे स्टूडेंट्स का लैब में रिसर्च चल रहा है, उसमें कुछ रिसर्च एनिमल्स पे भी होती है, प्लांट्स पे भी होती है, उनको देखा जाता है, एनिमल्स को खाना खिलाया जाता है, तो वो वो सब चीज़ें भी यकीनन आप लोगों ने कुछ स्टेप्स उठाए होंगे ताकि उनकी रिसर्च ख़राब ना हो बच्चों की।
देखिए, लॉकडाउन हो गया बट यूनिवर्सिटी की जो कोर फंक्शनिंग है वो एक दिन भी बंद नहीं हुई।
जी। जी। जी।
शायद दुकानों में लॉक लगे, ताले लगे, यूनिवर्सिटी में ताले नहीं लगे।
जी।
जो यूनिवर्सिटी की हर कोर एक्टिविटी है वो कंटिन्यूसली चलती रही और उसका जो श्रेय जाता है वो जाता है कोरोना वॉरियर्स को, वो श्रेय जाता है टीचर्स को, वो श्रेय जाता है जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं उनको, सफाई कर्मचारी हैं उनको, और जो फील्ड मेंटेनेंस स्टाफ है उनको।
बहुत। जी। जी। जी।
जैसे आपने कहा कि लैब में एनिमल्स के ऊपर रिसर्च होती है, एनिमल्स वहाँ पे हमारा एक लैब है जहाँ पे एनिमल्स को रखा जाता है, उनको रियर किया जाता है, फीड किया जाता है, वो सारा स्टाफ कंटिन्यूसली काम करता रहा, बावजूद इसके कि कोरोना महामारी में जितना भय था, इतनी संक्रमण था, लेकिन इसके बावजूद भी हमने ये इंश्योर किया कि शिक्षा प्रणाली में किसी तरह की बाधा ना आए।
जी। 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 जी।
लेकिन सबसे बड़ी जो बाधा मेरे हिसाब से थी वो थी क्योंकि पाठ्यक्रम करने के बाद आपको उसको इवेल्युएट करना है, एग्जामिनेशन लेना है।
जी। जी, हम हम आते हैं अभी विक्रम जी, अभी आएंगे हम पाठ्यक्रम और एग्जामिनेशन के मुद्दे पे भी। सबसे पहला जो अहम सवाल और भी एक दिमाग में उत्पन्न हो रहा है वो ये है कि जैसे पंजाब विश्वविद्यालय में एक मार्केट भी है, आपका हेल्थ सेंटर भी है लोगों के लिए, और यकीनन जो आपके रेजिडेंट्स रहते हैं कैंपस में, उनके लिए जो आपकी जो सेवाएं थी वो किस तरह से आपने कंटिन्यू रखी, वो जानना चाहेंगे थोड़ा सा।
इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा एक दूसरी बात की तरफ ध्यान दिलाना चाहता हूँ।
जी।
जो कोई भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है या विश्वविद्यालय है या अनुसंधान संस्थान है,
जी। जी।
वो उसका सिर्फ ये कार्य नहीं है कि वो एक पाठ्यक्रम कराएगा, एक बच्चों को एक डिग्री देगा।
जी।
उसका एक रिस्पॉन्स, एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है।
जी।
उसने एक समाज को मार्गदर्शन भी देना है, उसने प्रशासन को, सरकार को नीतियों के लिए कुछ इनपुट्स भी देना है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और मुझे बड़ी खुशी हो रही है ये शेयर करने में कि PanjabUniversity ने इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को बखूबी निभाया। वो कैसे? With the support of Chandigarh administration, उस इसके लिए मैं बहुत धन्यवादी हूँ सारी Chandigarh एडमिनिस्ट्रेशन का, जिन्होंने हमें सपोर्ट किया।
जी। जी।
हमने क्या क्या फैसिलिटीज़ इसमें क्या क्या हम कर पाए अपने रेजिडेंट्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, रिसर्च स्कॉलर्स के लिए।
जी। जी। जी।
वहाँ पे हमने कैंपस में स्पेशली वहाँ पे एक वेंडर्स जोन एस्टेब्लिश की, जहाँ पे वेंडर्स आते थे जो कोविड मानकों को ध्यान में रखते हुए जो ज़रूरी सप्लाई है उनको प्रोवाइड करते थे।
हम्म। हम्म।
हेल्थ सेंटर के जो हेल्थ सर्विसेज के में हमने प्रशासन के साथ मिलकर कैंपस के ऊपर दो कोविड केयर सेंटर एस्टेब्लिश किए, जिसको बाद में एक सेंटर को Covid care ward, special Covid care ward में भी हमने अपग्रेड किया।
जी। जी।
उसमें हमारे जो इंडियन आर्मी ने भी हमारा सहयोग दिया। इसके अलावा जो हमारा यूनिवर्सिटी का अपना हेल्थ सेंटर है, उस हेल्थ सेंटर में हमने अपने रेजिडेंट्स को घर तक पहुंचे उनके, वहाँ पे हमारे टेलीफोन फैसिलिटी के ज़रिए, ईमेल फैसिलिटी के ज़रिए ऑनलाइन पोर्टल क्रिएट किया हमने कि किसी भी एम्प्लॉय को अगर ऐसी सिम्टम्स इरप्ट होते हैं तो वो ऑनलाइन पोर्टल क्रिएट किया हमने।
जी। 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 जी।
ऑनलाइन पोर्टल पे वो अपना डिटेल डालते थे, उनको कोई आने की ज़रूरत नहीं थी।
हम्म।
उसके बेसिस पे हमारे जो हेल्थ सेंटर के चीफ मेडिकल ऑफिसर हैं डॉक्टर रुपिंदर, उन्होंने भी बहुत अच्छा कार्य किया।
जी।
उसके बेस पे उन्होंने उस पोर्टल की इंफॉर्मेशन पे बेस पे घर पे जाके उनको मेडिकल एड दी, चाहे वो सप्लाई थी दवाइयों की, चाहे वो कंसल्टेंसी थी।
जी। ये एक जैसे कहते हैं ना विश्वविद्यालय है, कैंपस है, इसमें हर तरह के वर्ग के लोग भी हैं, फैमिलीज़ हैं, बच्चे हैं, फैकल्टी है, तो एक तरह से ये परिवार ही हो जाता है, एक तरह से ये छोटी फैमिली है। तो इसमें एक जैसे हमने स्टूडेंट्स की बात की, तो विद्यार्थी भी काफ़ी हॉस्टल्स में रह रहे थे जब एकदम लॉकडाउन लग गया, तो उसके लिए आपने क्या कदम उठाए, स्टूडेंट्स को किस तरह की सुविधाएं प्राप्त की या वो किस तरह से बाद में अपने घरों को भी गए क्योंकि यूनिवर्सिटी बंद हो गई थी, तो उसके ऊपर कुछ आप बताएं हमें कि किस तरह के कदम उठाए गए।
ऐसे यूनिवर्सिटी एक छोटा नहीं, बहुत बड़ा परिवार है।
जी जी।
मेरे ख्याल से Chandigarh में जो यूनिवर्सिटी कैंपस है, this is one of the most crowded जो प्लेस है,
जी।
और स्टूडेंट्स जो हैं वो हमारी फोरमोस्ट प्रायोरिटी है।
बिल्कुल।
स्टूडेंट्स के लिए हमारी स्पेशल टीम हेल्थ सेंटर की लगी थी, जो स्टूडेंट्स के लिए उनकी हर हेल्थ एक्टिविटी को उन्होंने फॉलो किया, और इसके लिए डीन स्टूडेंट वेलफेयर उनकी देखरेख के कुछ वार्डन्स की कमेटी बनी थी।
हम्म। जी। हम्म।
उस कमेटी ने हर हॉस्टल में सर्वे किए, वहाँ पे इंटरेक्शन की स्टूडेंट से। ऑल्दो जब ऐसी अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशंस क्रिएट होती हैं तो आपको उन परिस्थितियों में कुछ डिसीजन लेने पड़ते हैं।
जी। जी बिल्कुल।
वो डिसीजन जब आप लेते हैं उस स्पॉट पे, उस टाइम जो परिस्थितियां हैं उस हिसाब से लेते हैं, लेकिन बाद में अगर आप रेट्रोस्पेक्ट में देखेंगे तो उसमें कुछ कमियां निकाल सकते हैं कुछ लोग, शायद स्टूडेंट्स को भी कुछ नाराज़गियां रही होंगी, लेकिन उस टाइम उस परिस्थितियों में यूनिवर्सिटी का जो फोरमोस्ट कंसर्न था that was safety and security of the students. और जैसा आपने ठीक कहा कि हमारे लिए सबसे ये था कि इन बच्चों को यहाँ पर अगर संक्रमण हो जाता है अपनी फैमिली के बाद, वो, वो बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम बन सकता है।
यस, बिल्कुल। जी। हाँ जी। तो संभालने का। जी।
तो इसके लिए भी हमें, हमने प्रशासन से सहायता मांगी और उन्होंने हमें सहायता भी दी कि बच्चों को कैसे उनके घर सेफली पहुंचाया जाए।
हम्म। जी।
हमने उनके लिए ट्रांसपोर्ट का अरेंजमेंट किया जो बच्चे नहीं कर सकते थे, और प्रशासन ने इसकी हेल्प की और बहुत सभी बच्चे सेफली अपने अपने घरों में पहुंच गए।
जी। पहुंच गए। ये बहुत अ, अहम बात आपने बताई बिकॉज़ सेफ्टी सबसे अहम था उस टाइम मुद्दा, चाहे वो अ, उस टाइम स्टूडेंट्स को अच्छा लगा हो या ना लगा हो।
हम्म, हम्म।
तो अभी आपने मुझे एक और बात बताई, जैसे एकदम आपने अडॉप्ट किया सिस्टम, जैसे कहते हैं ना, वो परिस्थिति ऐसी थी कि उसमें हर दिन हर पल बदल रहा था, सिचुएशन बदल रही थी, फियर फैक्टर बढ़ रहा था और किसी को कुछ पता नहीं था कि किस तरह आगे चलना है। हर समय जो है वो नई नई चीज़ आ रही थी और आंकड़े भी बढ़ रहे थे, केसेस बढ़ रहे थे और एक जब आती है ऐसी चीज़ तो आप सबसे पहले घबरा के, बिकॉज़ वो मीडिया में भी बहुत ज़्यादा उसकी जानकारी आ रही थी, हर रोज़ नई जानकारी आ रही थी। तो इसी स्थिति में जैसे आपने बताया कि जो फैकल्टी है, टीचर्स ने बच्चों के साथ एक कोऑर्डिनेशन बना के, नाप तोल बना के, उनके साथ कंटेक्ट बना के उनको हर तरह की सुविधा प्रदान की और उनके लेक्चर पूरे किए। तो उसमें ऑनलाइन में आ, कुछ समस्याएं आपके सामने कुछ आई या कुछ बेनिफिट्स जो स्टूडेंट्स को हम घर बैठे दे सकते थे, वो किस तरह की चैलेंजेस आए उसमें?
रेणुका जी, मैं तो ये कहूँगा कि इस महामारी के दौरान चुनौतियों के अलावा हमें एक बहुत बड़ा अवसर मिल गया।
जी।
वो अवसर मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आज मेरे हिसाब से स्टूडेंट और टीचर का कनेक्ट और ज़्यादा इंटीमेट हो गया है,
गहरा हो गया। जी।
पहले जो क्लासरूम टीचिंग थी, आप पचास बच्चों को एड्रेस करते थे, आज वो through social media in virtual mode बच्चे डायरेक्टली इंटरेक्ट कर रहे हैं स्टूडेंट से। मैं ये नहीं कहना चाहता कि ये online mode is a substitute of classroom teaching, I am not saying this.
ji जी।
मैं सिर्फ ये मैं ये कह रहा हूं कि इस चुनौती भरे समय में भी एक अवसर ये था
पर वो सिचुएशन, हाँ, यस, उस सिचुएशन में एक पॉजिटिव बात ये हुई
कि ये एक इंटरेक्शन, क्लोज इंटरेक्शन हुआ, जो चाहे सोशल मीडिया चाहे वर्चुअली के माध्यम से। और दूसरा एक चीज़ जो और उभर के आई कि जो एकेडमिक इंटरेक्शन है, चाहे वो in the shape of seminars हैं, चाहे कोई सिंपोजियम है, जिनको हमने अगर कोई विश्वव्यापी कोई साइंटिस्ट कोई एकेडमिशियन को बुलाना है तो वो एक बहुत बड़ा चैलेंज होता था, क्योंकि फिजिकल मूवमेंट होनी है उसकी।
जी। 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 जी।
लेकिन आज की डेट में जो आज की परिस्थितियां हैं, इंटरनेशनल सेमिनार्स हो रहे हैं। PanjabUniversity ने सैकड़ों इंटरनेशनल सेमिनार, सिंपोजिया अरेंज किए हैं, जिसमें विश्वव्यापी साइंटिस्ट, एकेडमिशियंस, उनकी हमें उनको सुनने का मौका मिला। तो फिजिकल में बहुत और
जो वैसे वैसे फिजिकल में नहीं हो पाता, एक आएगा या दो आएंगे, इतने लोग नहीं जुड़ पाते, नहीं जुड़ पाते।
नहीं नहीं जुड़ पाते। आज की डेट में आप वर्चुअल मोड में इन एकेडमिक इंटरेक्शन का स्कोप, एक्सटेंट बहुत बढ़ गया है।
जी।
और मेरे ख्याल से ये कोरोना महामारी चली जाएगी, लेकिन ये जो चीज़ है it is going to stay.
Stay.
बट मैं ये फिर मैं मैं फिर मैं ये रिपीट करना चाहूँगा, मेरा बिल्कुल ये कहने का मतलब नहीं है कि हम फिजिकल इंटरेक्शन ख़त्म कर देंगे, बट ये हमें एक नई डायमेंशन मिली है, एक नया आयाम मिला है।
क्योंकि इसमें कनेक्टिविटी बढ़ गई है फिर भी। जी। जी, आप कहीं दूर दराज दूसरे कंट्रीज़ में भी बैठे आपके जो स्पीकर्स हैं या एक्सपर्ट्स हैं, आप उनको जोड़ के और वो एक प्रोग्राम अच्छा कर सकते हैं जो बच्चों के लिए भी और टीचर्स के लिए भी बहुत ही ज़रूरी भी है और इंटरेक्शन भी होती है।
इसमें एक और मैं ऐड करना चाहूँगा, इस कोरोना महामारी के दौरान बहुत सारी साइकोलॉजिकल
जी।
प्रॉब्लम्स भी फेस की बच्चों ने।
जी, मैं यही अभी इसी सवाल पे आ रही थी कि जैसे साइकोलॉजी बहुत इम्पैक्ट हुई घर बैठे बच्चों की, उसके लिए कुछ यूनिवर्सिटी ने कुछ किया?
उसके लिए भी ये यस, उसके लिए भी हमारे यूनिवर्सिटी में दो तीन टीम्स ने काम किया, चाहे वो एनएसएस कोऑर्डिनेटर थे, उन्होंने प्रोग्राम अरेंज किए बच्चों को काउंसलिंग के लिए, चाहे एनेक्टस टीम थी, उन्होंने अवेयरनेस प्रोग्राम अरेंज किए, और टीचर्स ने भी अपने पर्सनल लेवल पे, चाहे वो वार्डन्स हैं, वार्डन्स ने अपने हॉस्टलर्स के साथ डायरेक्ट इंटरेक्शन की, थ्रू वर्चुअल मोड भी इंटरेक्शन की।
जी। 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 हम्म। जी। जी।
तो ये सभी चीज़ें से एक इंटीमेशन, लेवल ऑफ इंटीमेशन बढ़ा, लेवल ऑफ इंटीमेशन बढ़ा, बट स्टिल एक ये, ये यस यस
जी। तो उनको एक गाइडेंस भी मिली साथ में समय समय पर। तो एक इसी से जैसे आपने बात की कि स्टूडेंट की साइकोलॉजी पे बहुत असर भी हुआ है, सबके हुआ है इस महामारी के दौर में। उसमें जैसे कैंपस बंद था और उसमें मैं मानती हूँ कि बहुत सारे जो वर्कर्स, मजदूर वर्ग, वो भी फंसे हुए थे। आपके काफ़ी सारे जानवर भी फंसे हुए थे, डॉग्स जैसे जो स्ट्रे डॉग्स थे वहाँ पे, उनका भी कुछ किसी तरह से आ, कुछ प्रबंध किए गए कि उनको भी देख रेख की जाए, जैसे कैंपस में फंसे हुए हैं तो कुछ स्टेप्स उठाए हों उनके लिए भी।
उसमें जो तो हमारे वर्कर्स हैं, चाहे वो कोई प्रोजेक्ट पे वर्कर लगे हुए हैं, कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट पे मजदूर लगे हुए हैं, उसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि PanjabUniversity ने जितनी देर लॉकडाउन रहा उन्होंने काम किया या नहीं किया, उन सबको उनकी ड्यू वेजेस दी।
जी, मजदूर जैसे दूसरी दूसरे शहरों के थे। जी। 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 बहुत खूब।
उसके लिए ये ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड था और इसके लिए भारत सरकार ने भी नोटिफिकेशन निकाली थी कि कोई भी मजदूर उनकी वेजेस लॉकडाउन पीरियड की मिलनी चाहिए, और PanjabUniversity ने एक भी दिन की वेजेस उनकी नहीं काटी।
जी।
जो ये बाकी जो एनिमल का है उसके लिए PanjabUniversity में एक वॉलंटरी क्लब्स बने हुए हैं जो एम्प्लॉयज़ चलाते हैं, उसमें प्रशासन का कोई डायरेक्ट सीधा रोल तो नहीं है, बट वो जो वॉलंटरी क्लब्स हैं उन्होंने इन सभी चीज़ों का ध्यान रखा, ध्यान रखा।
जी। उन इन सब का ध्यान ध्यान रखा। तो इससे आगे हम बढ़ेंगे, समय की कमी भी है। हम इससे आगे सिर्फ एक मेन जो बात है कि ऑनलाइन हमने, हमारे पास कोई और ऑप्शन भी नहीं था, ऑनलाइन एग्ज़ाम्स लेने का ही ऑप्शन था। तो उसके लिए कैसे तैयारी हुई या कैसे चैलेंजेस आए और कितने सक्सेसफुल आप हुए उस ऑनलाइन एग्जामिनेशंस को इम्प्लीमेंट करने के लिए?
जैसा कि मैंने शुरू में कहा था कि शैक्षणिक प्रणाली में अगर इस कोरोना महामारी में सबसे बड़ा चैलेंज है जो, वो इवेल्युएशन और एग्जामिनेशन सिस्टम का ही रहा।
जी। जी। जी।
हमने अब तक तीन सेमेस्टर के ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाए हैं। जो पहला एग्ज़ाम हमने ऑनलाइन करवाया था तो हमने कुछ चीज़ें उस परिस्थितियों में हमने अपनी तरफ से बेस्ट किया, बट रेट्रोस्पेक्टिवली हमने जब उसको रिव्यू किया, क्योंकि इसके लिए एक बहुत ही हाई लेवल जो हमारे सीनियर प्रोफेसर्स हैं उनकी कमेटी बनी हुई थी, कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन उनको कन्वीन कर रहे थे, तो उसको हमने बार बार रिव्यू किया।
जी। जी। जी।
हमने पहला एग्जामिनेशन करवाया तो हमें उसमें कुछ कमी आई कि कहीं पे सीक्रेसी जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है, कहीं पे कोई क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है, तो we learn from those things, वो हमने इम्प्रूव किया।
जी। तो वो आप हर हर स्टेप से इम्प्रूव करते हुए ऑनलाइन एग्ज़ाम्स की।
तो तो क्रमवार हमने उसको इम्प्रूव करते आ रहे हैं।
जी।
बट इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो एग्जामिनेशन जो हमारा सिस्टम है वो हम फिजिकल मोड में ही जाएंगे, बट परिस्थितियों को देखते हुए ये भी नकारा नहीं जा सकता कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन में भी हम पूरी सीक्रेसी, पूरी मानक के हिसाब से हम इवैल्यूएशन कर सकते हैं, और जो हमने किया और रिजल्ट भी डिक्लेयर किए।
बिल्कुल। बहुत खूब जानकारी दी। अब हम सामान्य की तरफ बढ़ रहे हैं और हम इसको खोलने की स्थिति में आ रहे हैं। कुछ चीज़ें खुल गई हैं, कुछ और खुलेंगी, तो उसके लिए कुछ आप जानकारी देना चाहेंगे, हम किस तरह से अब पूरा सिस्टम को खोलने की तैयारी में हैं?
अभी ये आपको याद होगा कि पिछले साल भी फेस्टिवल सीज़न के दौरान ऐसे सब कुछ धीरे धीरे खुलने लग गया था, और फिर फेस्टिवल अंत तक मार्च अप्रैल में एक सेकंड वेव हमने देखी।
जी। जी जी।
अब हम भी और ज़्यादा ओपनिंग अप की तरफ चल रहे हैं, बट हमें एक बहुत ही डेलिकेट बैलेंस को बना के रखना पड़ेगा।
बिल्कुल सही।
अभी आज की डेट में हर तरफ से, हर वर्ग से, चाहे स्टूडेंट्स हैं, रिसर्च स्कॉलर्स हैं, उनकी डिमांड है कि यूनिवर्सिटी को एकदम से ओपन कर दें।
जी।
But learning from the experience which we received in the last year, तो अभी भी फेस्टिवल सीजन चल रहा है।
जी। जी।
अगले मार्च अप्रैल तक हमें बहुत कॉशियसली देखना पड़ेगा।
जी, बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा।
और इसीलिए यूनिवर्सिटी ने, जिसके लिए एक सीनियर प्रोफेसर्स की कमेटी है, उसमें डीन यूनिवर्सिटी इंस्ट्रक्शंस हैं, डीन स्टूडेंट वेलफेयर हैं, उन्होंने एक ब्लूप्रिंट तैयार किया है और उस पर ऑलरेडी काम शुरू हो चुका है। हम क्रमवार में इन फेज मैनर क्रमवार हमने ओपन कर दिए हैं।
फेजेस में। ठीक है, ठीक है।
हमारी प्र, जो प्रायोरिटी है, प्राथमिकता हम दे रहे हैं जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, जो साइंस कोर्सेज हैं जिसमें लैब वर्क है और टर्मिनल एग्जामिनेशन है, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स की ओपनिंग हो रही है।
जी। जी।
हॉस्टल्स में हम ऐसे ही फेजेस में क्रमवार में ओपन कर रहे हैं। सो, हमें ये सारी चीज़ें ध्यान में रख के चलनी पड़ेंगी।
बिल्कुल बिल्कुल खूब कहा विक्रम जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे स्टूडियो में आने का और हमारे साथ ये जानकारी शेयर करने का कि शिक्षा जगत में आपने किस तरह से रणनीति बनाई और हर काम को आप बिल्कुल नॉर्मल तरीके से इन परिस्थितियों के अलावा भी चलाते रहे और यूनिवर्सिटी का कोई भी काम रुका नहीं। तो दोस्तों, ये थी जानकारी शिक्षा जगत में किस तरह की रणनीति अपनाई गई और स्टूडेंट्स का ताकि नुकसान ना हो और शिक्षा का क्रम चलता रहे ताकि उनका किसी भी तरह का नुकसान आगे जाके ना हो। धन्यवाद।